Hey guys welcome back my channel education rkpoint. तो ये आप लोगों की ह्यूज डिमांड थी कि मैम आप ये stet है, btet है या Ctet है, तो आप इसके बारे में कुछ वीडियो बनाइए ताकि बहुत मोर देन कंफ्यूजन क्रिएशन हो रहा है। वैसे तो मैं भी दो दिन से बस वॉच कर रही हूँ, तो ये देखो मैं आपको आज नहीं, मैं आपको दो दिन का ओवरव्यू बताऊंगी कि कब क्या कौन कौन सी चीज़ें चेंजेज हो रही है, अब नई क्या रणनीति होगी, नई क्या पॉलिसी होगी। वो फर्स्ट ऑफ ऑल ये आज का न्यूज़ है, आप इसे आज का पढ़िए। मैं आपको फिर आपको ऑफिशियल डेटा का भी न्यूज़ दिखाऊंगी और then आपको और भी कल का जो भी न्यूज़ था वो भी बताऊंगी कि आप कंपेयर कर सकते हैं कि कब क्या होने वाला है। तो ये पढ़ते उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, घंटी वाले छोटे से बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए। देखिए सातवें चरण जो अभी याद होगा कि stet जो बिहार में हुआ था उसका अभी तक नियुक्ति नहीं हुआ है। बच्चों में ये संतोषजनक स्थिति होती है कि अभी तक ये भाई क्यों नहीं हुआ है, उसी पर यह विचार आया है। शिक्षा मंत्री बोले बिहार में टीईटी पर रोक नहीं होगा, भविष्य में ज़रूरत के आधार पर होगी, यानी कि अगर ज़रूरत पड़ती है तो होगी। और सबसे पहली बात है कि विजय कुमार चौधरी हैं शिक्षा मंत्री, तो आपके एग्जाम में, अब तो आपका एग्जाम भी होने वाला है तो याद कर लीजिए। नेक्स्ट चलते हैं सातवें चरण के लिए, जो भी सातवें चरण है उनकी प्राप्त संख्या के लिए Ctet व btet के अभी मौजूद है उनके पास, या तो आप Ctet कर लो या तो आप btet कर लो। राज्य सरकार में परीक्षा पात्रता परीक्षा आयोजित कराने के अगले चरण की नियुक्ति की प्रक्रिया प्रभावित हो रही थी, इसमें देरी होगी, इस कारण शिक्षा विभाग ने इस परीक्षा को अभी स्थगित रखा गया है। ले अभी तो हाल फिलहाल में कुछ भी अब stet वगैरह नहीं होगा, आपको Ctet से ही काम चलाना होगा। फिर यहाँ पे देखिए, देखिए यहाँ पे देखो शिक्षक पात्रता परीक्षा, यहाँ एक न्यूज आप यहाँ पढ़िए, शिक्षक पात्रता परीक्षा बंद कराने या नहीं कराने का कोई निर्णय नहीं हुआ है। तो फिर don't be panic this situations, आप इसमें इतना पैनिक क्यों हो रहे हो कि बंद हो गया बंद हो गया, नहीं हुआ है ना। वर्तमान प्रावधान के अनुसार शिक्षक नियुक्ति के लिए Ctet और btet दोनों में से किसी भी परीक्षा में उत्तीर्ण छात्र अभ्यर्थी अभ्यर्थी बनने के पात्र हैं। नियुक्ति के लिए दोनों आवेदन दे सकते हैं। वर्तमान में रिक्ति के अनुसार अगर मान लीजिए कि जैसे सातवें चरण की बहाली हो गई, फिर भी अगर टीचर की संख्या खाली रह जाती है तो फिर एग्जाम होगी, वरना तब नहीं, उस स्थिति में नहीं होगी। दोनों तरह की परीक्षाओं में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की संख्या संतोषजनक है। सरकार ने छठे चरण की नियुक्ति को तत्काल पूरा कर सातवें चरण की नियुक्ति प्रक्रिया पूरी की है। फिर हम बात करते हैं कल की न्यूज की, यानी कि आप देख सकते हैं ये 15 की न्यूज है, ठीक है, यानी कि कल 15 तारीख था। शिक्षा विभाग का पहले से पहले से टीईटी पास विद्यार्थियों को भी मौका मिला होगा। बिहार में अब नहीं होगी टीईटी और Ctet से ही शिक्षकों की बहाली। अब Ctet से ही टीईटी नहीं होने पर भोजपुरी मैथिली भाषा के छात्रों का नुकसान हुआ है। जब केंद्र सरकार दो बार Ctet होता है तो फिर यहाँ करवाने की जरूरत नहीं है। यानी कि आप क्या समझ रहे हैं, देखो Ctet और stet में क्या होता है, पहले आप डिफरेंस समझो कि दोनों के बीच में डिफरेंस क्या क्या है।
stet होता है आपके स्टेट लेवल का, Ctet होता है आपके सेंट्रल लेवल का। सेंट्रल लेवल में जैसे कि आप अगर एक बार Ctet पास कर लेते हो तो आप या तो यूपी से भी फॉर्म भर फिलअप कर सकते हो क्योंकि वह एलिजिबल, और फिर जो है सो आप चाहो तो लखनऊ भरो, जयपुर भरो, राजस्थान भरो, सब चीज़ के लिए। लेकिन स्टेट में है ओनली बिहार के अलावा आप कहीं नहीं भर सकते हो। तो ये भी सारे बिहार में आएगा तो भी आप Ctet क्वालिफाई किए हुए हो तो बिहार में भी भर सकते हो। तो इस तरीके की होगी। अभी इतनी ज़्यादा प्रक्रिया चल रही है छठे और सातवें चरण की, तो इन सबसे ये आपका बना हुआ है। तो देखिए कल के पेपर में क्या लिखा था कि अब नहीं होगा, आज के पेपर में क्या लिखा है कि ज़रूरत के अनुसार होगा। तो उसके लिए आप लोग टेंशन मत लीजिए, चुपचाप Ctet पर ध्यान दीजिए क्योंकि Ctet आपका बेस्ट है। stet टी टी जब आना होगा तो आएगा, वरना वैसे भी आ जाता है तो सरकार तो बहाली तीन साल में करवाती है, तो फिर उसका सोचना ही क्या है। अपने को तो Ctet निकालना है तो Ctet को Ctet को सोचिए। आपको मैं ऑफिशियल डेटा भी बता देती हूँ। ये आपका ऑफिशियल डेटा है, जैसे कि प्रेस, ये प्रेस विज्ञप्ति, ये ऑफिशियल डेटा होता है। यहाँ पे देखिए विजय कुमार चौधरी जी ने क्या कहा है, this is the authentic data. राज्य सरकार द्वारा शिक्षक पात्रता परीक्षा बंद कराने या नहीं कराने का अभी कोई निर्णय नहीं लिया गया है। देखो पेपर में कुछ भी छापता है, जब तक कुछ ऑफिशियल न्यूज़ नहीं आए तब तक आप उस पर भरोसा नहीं कर सकते हैं। वर्तमान प्रावधान के मुताबिक शिक्षक की नियुक्ति Ctet या Btet दोनों में से उत्तीर्ण अभ्यर्थी के पात्र हो जाते हैं, यानी कि आपने Btet दिया है या stet और या तो Ctet दिया है तो उस दोनों दोनों अभ्यर्थी हो जाएंगे। फिर वर्तमान में रिक्तियों के मद्देनजर पूर्व में हुई इन दोनों तरह की परीक्षाओं में उत्तीर्ण छात्र अभ्यर्थी संतोषजनक संख्या में पहले से उपलब्ध है। साथ ही साथ सरकार ने छठे चरण की नियुक्ति को तत्काल पूरा करने का, अभी छठे चरण का भी नहीं हुआ है, सातवां चरण में जो अभी हाल फिलहाल में stet दिया था, जो एक बार कैंसिल हुआ था, फिर जो है सो इस बार आपने दिया था, उसका भी अभी नियुक्ति हुआ नहीं है। लोग रिजल्ट लेकर बैठे हुए हैं कि हाँ मेरा हो चुका है जॉब, मेरे को तो जॉब मिल जाएगी, इस तरीके से। शिक्षक पात्रता परीक्षा अभी आयोजित कराने के लिए अगले चरण की नियुक्ति पर प्रक्रिया प्रभावित हो रही है, इसलिए विलंब हुई, इसीलिए शिक्षा विभाग ने इस परीक्षा को अभी स्थगित रखा है, यानी कि जो आने वाला था वो अभी नहीं आएगा। जो आपने सुना था ना कि डेढ़ दो लाख vaccncy बिहार में आने वाली है, तो वो नहीं आएगी। हाँ ये मानती हूँ कि थोड़ी सैड न्यूज है। पूर्व की प्रक्रियाओं में परीक्षा में उत्तीर्ण छात्र अगले चरण की नियुक्ति की प्रक्रिया में अविलंब प्रारंभ करने के मतलब छात्र जो है सो वो क्या कर रहा है, बिना विलंब का प्रक्रिया में क्या कीजिए, तो आप कीजिए। बहुत सारे आंदोलन वगैरह अभी तक हो ही रहे हैं। आप देख सकते हैं कि जैसे कि आप कहाँ रहते हैं, पटना में भी आप देख सकते हैं कि बहुत सारे स्टे I mean कि रोड पर बहुत सारे बच्चे जो है सो आंदोलन कर रहे हैं, भूख हड़ताल कर रहे हैं। तो इस टाइप की भी प्रक्रिया देखने को मिल रही है, जिसके मद्देनज़र इस फैसले को लिया गया है। ऐसी स्थिति में यह निर्णय लिया गया है कि अगले चरण की नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी करने के पश्चात उपलब्ध रिक्तियों, पात्रता परीक्षा में अभ्यर्थियों की संख्या समीक्षा कर राज्य आवश्यकता अनुसार पात्रता परीक्षा आयोजित करेगी। अतः भविष्य में शिक्षक पात्रता परीक्षा पर रोक की कोई बात नहीं है। जब यहाँ भी इन्होंने कह दिया तो आप ये क्यों कह रहे हो कि हाँ stet अब नहीं होगा जीवन में कभी Ctet के अलावा।
तो वो तो सब जानता है, वो तो सारी चीज़ें हैं। वैसे भी आपको जॉब हो जाने के बाद दो तीन साल बाद आपको जॉब मिलती है। हाँ ये चलो कि बिहार में आपको जॉब मिल जाती है, तो उससे बेटर है आप अपना फोकस, अभी भी मैं कह रही हूँ जिन लोगों ने Bed किया है तो Ctet पर फोकस कीजिए, बहुत सारी वैकेंसी आती है, हो जाएगी कहीं ना कहीं। चलिए I hope so कि आपको ये न्यूज़ सारी चीज़ें समझ में आई होगी। अगर समझ में आई होगी तो बिल्कुल इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching us.